नमस्कार दोस्तों आप श्रवी का बहुत बहुत श्रवागत है धनुराश्वी वालों दोस्तों अगले तीन दुनों का श्रमी आप श्रवी के जीवन के लिए बहुत ही मायने रखने वाली हैं क्योंको यह श्रमी आप जीवन के उन सच्चाई के बाने में जानने वाले हैं जिने लेकार आप पिछले इसमें बहुत ही ज़्यादा प्रिशान रह रहे थे। तो दोस्तों आपको बदा दें कि शमी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्पुन होने वाले हैं। यशमी आप एक भी गलत्ती करेंगे तो गरहों कि यह चल आपको रोने पर भी मजबूर कर सकती है। जो भी वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में जय माहताद लिखेगा गुरुजी का शीधा स्रीबाद प्राप करेगा। तो दोस्तों जरू लिखेगा और अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथ ही वैल आइकन को प्रेश कर दें। तो आई दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं। अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मी आपको अपने उजनाओं को पूर्ण रूप से क्रियानवीत करने में कुछ परिशानया भी आशकती है। प्रद्र दोस्तों यश्मी आपको ध्यारी बना कर रखना आपके लिए उच्छित होगा। दोस्तों आपको बता दें कि बच्चों के कारियों में ज़्यादा हस्टपेक्च करने से उनके मनोबल में कमी आशकती है। दोस्तों इन सबी चुजों से आपको यश्मी शावधान रहने की आशकता होगी। और इसकी प्राण दोस्तों यश्मी आपके लिए सिम्होंगी। आपको पता दें कि आपने अभी तक अब कड़ी मेहना दोरा अपना अस्थान निर्वान किया है। दोस्तों यह अस्तान को मराई रखने की आपकी कोशिश जारी रहेगी। दोस्तों आपके जीत की वज़शे परिवार के कुछ लोग आपसे नाराज भी हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपका परिवार के परती प्रेम और जीमेदारी निभना इन बातों की वज़शे रिस्टों में आ रहे तनाव ज्यादा नहीं बढ़ेंगे। दोस्तों यह अर्थिक मामलों पर अधिक से अधिक ध्यान दें यह आपके लिए बैतर होंगे। दोस्तों यह में लाप्षमन दी ग्रेस्त दियां भी बनी हुए क्रम और पुर्शार्थ के माध्यम से आप शबलता और उपलवदी हाशिल यह में करने वाले हैं। दोस्तों आपको बता दें कि खीचिवी प्रेस्तिती में आपका शवावी मौन वा फिर आत्मल यह में बना रहेगा। इसके साथ ही दोस्तों यह में आपको अपने गुश्य वपिर चिरचिड़ापन पर नियंतर रखना चाहिए कभी-कभी इसकी वज़शे आपका शवाव जिससे होगा कि आपको कुछ दिकतें भी खड़ी कर देंगी। दोस्तों आपको बता दें कि बाहरी विक्तियों का अपने विक्तिगत जिवन में हट्पिक्ष ना होने दें क्योंकि दोस्तों आपके शमस्या की जड़ यही हो सकता है। और इसकी प्राइन दोस्तों आपको बदा दें कि अभी तक बर्बाद की वक्त और उड़्जा की वज़से यश्य में आपको पैस्तावा भी होगा लेकिन दोस्तों जो बातें हो गई है उन बातों पर अधिक ध्यान नो देते हुए आपको बदलाव लाने क्यों शक्ता जोजना ठीक तरीके चिव बना रहे हैं लेकिन योजना फ़र ठीके रहने के लिए आपका एक्छार सकती कम रएयह हैं इसलिए दोस्तों यक्शल संपर् Cath Miller कै घायरा भी जनसंपर की दाईरा भी यश्य में बढ़ने वाले कुछ राजनेतिक लोगों के शाथ भी लावदाएक मुलाकात होंगी घर में धार्मिक कारेच शंपन होते और योजना भी बन सकती है इसको परादो से इसमें आपको बदा दें किसे समारिक शेवी संक्सा से जुड़ना आपको इसमें खुशी और सुकुन दोनों देने वाले इसको परादो से इसमें कभी कभी कोई नकारतमक बातें भी आपके उपर हावी होने के उजशे मनोवल में कमी आएगी तो इनसे आपको श्रावधन रहने क्याव सकता होंगी दोस्तों अपने शौभाव को इसमें पोजिटिव बना कर रखें ये आपके लिए बैतर होंगे कोई भी कार्य करने में जदा सोच बिजार ना करें अनित्था जो है समय हाथ से भी निकल सकता है इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए इसको परादो से इसमें आपको बदा दें कि आपको मिले अनुभाव दोरा के शौभ वेक्ति के शाथ केसे बरताब करना है ये बात आपको अच्छे से पता है और दोस्तों इस बात का फाइदा इसमें उठाते हुए आप पुराने रिष्टों में बदलाव भी लापाएंगे दोस्तों आपको बता दें कि जित्तेदारों के शाथ हो रहे है मनम उठाब को मिठाने की आपको कोशिच करने चाहिए और अपकी कोशिच भी काम्याब रहे lot sustain लें इस MSO में आपके लिए शंसेयव होंगे आपको बता दें कि कि शंसहमदी खोई सूप समचारे आपको बता दें कि शंसमें हर काम को शांतिक पूर्ण pairs तरीके सी आजिक करेंगे वहार उसे डिखाव के चकर में आप अधिक खर्चक, Jewelski बचना चाहिए दोसटों कि से अगर कोई बाला किया है तो दोसों इने आघош सुपूरा करें ऑर पर गस्याओ यहाँ वास कि आप सम थे वही मों के फिर शी आपको प्राप्त होंगे इस बार दोस्तों आपको अधिक जागरूता दिखा कर मिले हुए अश्वर को फाइदा में बदलना चाहिए दोस्तों आपको बताते कि आपके अंदर बंडरे बने हुए जो भी नकार्तमक दिश्टी है इन्हें दूर करने की गोशिट करें और धिरे धिरे आप इन्हें में शबलदा भी प्राप्त करेंगे दोस्तों योग मारदर्शन के चाहत साथ अपने प्रतन में जारी रखें यह आपके लिए बैतर होंगी और दूस्तों इन से आपको अपनी युजणाओं में कुछ बदला वेश में लाना चाहिए और इसको प्राण दुसले प्राव में, नोक्राइब व्यक्तियों के लिए भी ओपिश का पहुल शकार्टमक बना रहेगा और इसको प्राहत दोस्ते अश्में आपके carrier के लिए जो समय होगी आपके वायशाय के लिए जो समय होगी आपको बता दें कि यह शारा दिन बाहर की गुतिद्लियों में भी वहीतित होगा मार्केटिंग शमंदी कारियों में उचित शबलता भी इसमें आपते हासिल होंगे लेकि दोस्तों इसमें नोकरियों में कुछ भी स्तार समंदी योजना भी बन चुकती है नोकरियों में एक तुशी परकार के परिवरतन या फिर तबादला की स्थिती भी बन रही है इसको परादो से शेयर तथा रिश्क को परवर्टी से इसमें आपको दूर रहे हैं ये आपके वहिशाय के लिए इसमें बहतर होगे और इसको परादो से इसमें आपके वहिशाय के लिए जो समय होगे आपको बता दे देकिन दोस्तों यश्मी आपके लिए सम्होंगी, मार्केटर शबंदी कार्यों में आपको शुबलता प्राप्त होगी, नोकरी में परिवर्तर शबंदी आपको जो भी प्रयाश है यश्मी सफ़र हेंगे और इसके प्राइन दोसे यश्मे अगर आपकी लेप लिकर बात करें तो दोस्वे इस यश्मे शनतान की किसी समस्या को लेकर पती-pत्री में तनाव रह सकता है दोस्तों बेहतर होगा कि शान्ति पुन तरिके से शमझे आपको सुलजाने का प्रयाश करें अवर्श ही कोई सब्लता आपको इनमें मिलने वाली है और इसके प्राना दोस्तों इसके शमझे आपको प्राना दोस्तों आपके लव लाइफ के लिए कोई अच्छा रिस्ता भी इसमय आ सकता है परिवारिक वातारण भी एश में खुशनमा बना रहेगा इश्ड़े दोस्य श्में आपको अपने परिवार पर भी ध्यान देना चाहिए उनमें आपको श्मय वहितित करना चाहिए और इसके प्रादो सेंस में आपके लव लाइफ के लिए समयोंगे आपके प्रेम शमंदों के लिए समयोंगे आपको बता दें कि प्रेम शमंदों को पारिविरिक समधी से विवाह में परिणित होने का आवस्वर भी मिल सकता है बच्चों के जो है अनुशासन में रहने की वज़े से घर का महुल भी इसमें खुशनमा रहने वाले और इसके प्रांदों से इसमें आपके लव लाइफ के लिए समयोंगे आपको बता दें कि काम के साथ-साथ पारिवरिक गत्युदियों पर भी आपको अपना सहयोग आपके सहत की तो दोस्तों यसमें पेट समंदी किसी प्रकार की दिक्कत रहेगी इसकी वज़र से आपको शिर्प अनुमित खान पान ही नहीं हलका फुलका और शुपाच भोजन भी देना चाहिए और इसको प्रांदों से इसमें आपके श्वास के लिए समयोंगे आपके स सहत के लिए समयोंगे आपको बदा दें कि श्वास अंत में ठीक होगा मोशों में बदलाव के ज़िए कुछ आलश और सुष्टी भी आपके उपर हावी रह सकती है दोस्तों आपको बदा दें कि यसमें आपके श्वास के लिए समय के से रहेंगी दोस्तों जो भी बिलट प्रिशर के मरीजें उनसे समझी दिकतें आशकती है यसमें आपको किसी भी कारे को करने से पहले तराव से मुक्त होना चाहिए इसलिए दोस्तों आपको मेडिटेशन पर ध्यान देना चाहिए या आपके श्वास के लिए बैतर होंगे